Hello and welcome back everyone. दोस्तों स्टॉक ऑफ द डे में आज बात करेंगे हम tata motors की। देखिए लगभग साढ़े पांच परसेंट ऊपर ट्रेड कर रहा है मार्केट, जस्ट क्लोज होने ही वाली है। फोर सिक्सटी टू रुपीज के प्राइस पर आज ये ट्रेड कर रहा है। मॉर्निंग में खुलते ही ऊपर गया था, फोर सेवेंटी थ्री तक गया था, आठ परसेंट ऊपर था। उसके बाद इस स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग आई और अभी आपको ये फोर सिक्सटी टू रुपीज के आसपास मिल रहा है। मोस्ट लाइकली फोर सिक्सटी, फोर सिक्सटी टू के आसपास ही आज ये बंद होगा। तो देखिए बहुत बड़े गैप अप के साथ खुला था और खुलने के बाद भी बीस रुपए और ऊपर गया था ये शेयर। तो क्या कारण है कि इस न्यूज की वजह से आज ये शेयर आपको इतना अच्छा परफॉर्म करता हुआ दिख रहा है, उसके बारे में आज की इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे। कुछ टाइम पहले मैंने आपको इसको इन्वेस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बाय करवाया था और चार सौ अस्सी का पहला टारगेट और पांच सौ रुपए का हमने दूसरा टारगेट इसमें रखा था। तो अगर आपने इस स्टॉक को बाय किया हुआ है तो होल्ड करके रखो, फोर एटी का टारगेट ये आपको अगले कुछ ट्रेडिंग सेशंस में अचीव करता हुआ दिख सकता है। तो चलिए फटाफट नजर डाल लेते हैं क्या कारण है जिसकी वजह से आज ये स्टॉक आपको इतना अच्छा परफॉर्म करता हुआ दिखा है। देखिए इसने कुछ नंबर्स रिपोर्ट करे हैं, अपने क्वार्टरली सेल्स के नंबर रिपोर्ट करे हैं फोर्थ क्वार्टर फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी थ्री की, यानी जनवरी दो हज़ार तेईस से मार्च दो हज़ार तेईस क्वार्टर के सेल्स के नंबर रिपोर्ट किया यहां इसने। ग्लोबल होलसेल्स में कंपनी ने तीन लाख इकसठ हजार तीन सौ इकसठ units, three lakh sixty one thousand three hundred sixty one units sale करी है पिछले क्वार्टर में, जो कि आठ परसेंट से इंक्रीज हुई है same quarter previous financial year में। यहां पर पैसेंजर व्हीकल में काफी अच्छा एक जंप हमें देखने को मिला है, दस परसेंट से पैसेंजर व्हीकल की सेल्स इंक्रीज हुई है ईयर ऑन ईयर बेसिस पर। जैगुआर और लैंड रोवर की ग्लोबल होलसेल्स में काफी अच्छी इंक्रीज हमें देखने को मिला है, लगभग एक लाख सात हजार तीन सौ छियासी, one lakh seven thousand three hundred eighty six Jaguar और लैंड रोवर व्हीकल सेल हुए हैं। तो देखिए गोल्डमैन सैक्स ने यहां पर tata motors में आज एक बाय रेटिंग रेकमेंड करी है और टारगेट यहां पर गोल्डमैन सैक्स ने दिया है इस स्टॉक का पांच सौ पचास का। और रीजन यहां पर गोल्डमैन सैक्स ने दिया है कि जैगुआर और लैंड रोवर की सेल्स यहां से और ज्यादा इंप्रूव हो सकती है और ये tata motors की टोटल सेल्स का सत्तर परसेंट भी बन सकती है। वैल्यूएशन की बात करें तो ये seven point four times PE multiple financial year twenty five के एस्टिमेट्स पर ट्रेड कर रहा है। यहां पर गोल्डमैन सैक्स ने इसके फाइनेंशियल ईयर चौबीस और पच्चीस के एक्सपेक्टेड एबिटडा मार्जिन को भी इंक्रीज कर दिया पंद्रह परसेंट से सोलह परसेंट तक। गोल्डमैन सैक्स का मानना है कि देखिए मार्केट अंडर एस्टिमेट कर रही है जैगुआर और लैंड रोवर के इबिट मार्जिन पोटेंशियल को। यहां पर एक दूसरे ब्रोकरेज हाउस सीएलएसए का कहना है कि हाई वॉल्यूम ग्रोथ की वजह से tata motors का फ्री कैश फ्लो जो है वो आठ सौ मिलियन पाउंड से भी ज्यादा जनरेट होगा। तो देखिए ये जो सेल्स के फिगर आए हैं इसकी वजह से ही इस स्टॉक में आज हमें एक बाउंस देखने को मिला। इसके अलावा जो ग्लोबल ब्रोकरेजेस हैं जैसे कि गोल्डमैन सैक्स, नोमुरा और सीएलएसए, उन्होंने भी इस स्टॉक पे बाय रेटिंग रेकमेंड करी है, उसकी वजह से आपको ये शानदार आज अपमूव देखने को मिला है। टेक्निकल चार्ट पर भी देखें तो 500 का टारगेट ये स्टॉक अचीव कर सकता है इजीली। यहाँ पर 400 का जो लेवल है काफी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है। 400 के लेवल से ही ये अप्रैल के मंथ में इसमें बाउंस बैक आया, 400 से बढ़कर आज आपको ये 460 तक मिल रहा है, तो लगभग 15% रिटर्न तो अप्रैल में इस स्टॉक में आ गया है। तो यहाँ अगर आपने इस स्टॉक को बाय किया हो तो अभी आप इसको होल्ड करके रखो, ये स्टॉक आपको 480 या 500 तक का भी टारगेट अचीव करवा सकता है।